Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज हम लोग chapter 10 As I grew older को पढ़ने वाले हैं। ये चैप्टर एक पोएम के रूप में है और ये पोएम जो है लैंगस्टन ह्यूज के द्वारा लिखा गया है, जो अफ्रीकन अमेरिकन पोएट हैं। अफ्रीकन अमेरिकन पोएट, और वो सोशल एक्टिविस्ट भी थे। सोशल एक्टिविस्ट मीन्स वो अफ्रीकन अमेरिकन लोगों के लिए बहुत काम करते थे, उनकी समस्याओं को उजागर करते थे, है ना। तो ये उस समय की बात है जब अफ्रीकन अमेरिकन को डिस्क्रिमिनेट किया जाता था अमेरिका में, मीन्स उनके साथ भेदभाव किया जाता था, उनको ब्लैक पीपल कह करके उनको अलग किया जाता था। ब्लैक पीपल का कोई सम्मान नहीं होता था, ब्लैक पीपल को कोई प्रिविलेजेस नहीं मिलते थे, सारे प्रिविलेजेस, सारे अपॉर्चुनिटीज़ जो थे वो वाइट पीपल के पास था। तो उस समय लैंगस्टन ह्यूज जो पोएट हैं हमारे, उनका भी कोई सपना था जो किसी कारणवश पूरा नहीं हुआ। उसी के बारे में हम लोग इस पोएम में पढ़ने वाले हैं और पता करेंगे इस पोएम को पढ़ करके कि कौन सी बाधाएँ, कौन सी हर्डल्स, कौन सी ऑब्स्टेकल्स उनके रास्ते आए जिसके वजह से उनके ड्रीम्स जो है अधूरे अधूरे से रह गए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस ब्यूटीफुल पोएम को। Let us read a poem about a man aspiring for his dream. तो चलिए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। It was a long time ago, I have almost forgotten my dream. ये बहुत पुराने समय की बात है जब मैं लगभग अपने ड्रीम को, अपने सपने को भूल चुका हूँ। But it was there then in front of me. लेकिन उस समय मेरा जो ड्रीम था वो मेरे पास था, मेरे दिलो दिमाग पे था। मैं उस ड्रीम को, उस सपने को डेली सोचता था, देखता था और जीता भी था। मीन्स मैं अपने ड्रीम के बहुत क्लोज था, बहुत करीब था और मैं अपने सपने को डेली देखता था, रोज़ उसको जीता था। Bright like a sun my dream, सूर्य की तरह चमकता हुआ मेरा ड्रीम था, मेरा सपना था। वो जो मेरा ड्रीम था जिसे मैं रोज़ देखता था, महसूस करता था, जीता था, वो सूर्य की तरह तेज था, चमकता हुआ, ब्राइट था। मीन्स मेरे जो ड्रीम था उसका प्रभाव जो है, उसका प्रभाव जो था मेरे ऊपर वो बहुत ही ज़्यादा था। दिलो दिमाग पे मेरा ड्रीम जो था उस समय छाया हुआ था। And then the wall rose, rose slowly slowly between me and my dream. और फिर क्या हुआ, एक दीवार खड़ा हो गया। रोज, राइज का फॉर्म है रोज, है ना, राइज का ही फॉर्म है रोज। तो उस समय हमारे और हमारे ड्रीम के बीच में एक दीवार खड़ा हो गया। और वो दीवार क्या दीवार था? वो दीवार था डिस्क्रिमिनेशन का दीवार, वो दीवार था रेसिज्म, वो दीवार था भेदभाव का दीवार जो काले और गोरों लोगों के बीच खड़ा कर दिया गया। अफ्रीकन अमेरिकन लोग जो थे वो काले थे और अमेरिका के जो लोग थे मूल निवासी वो गोरे थे। तो उन दोनों के बीच में, वाइट और ब्लैक के बीच में ऐसा दीवार खड़ा हो गया डिस्क्रिमिनेशन का, भेदभाव का। ब्लैक लोगों को प्रिविलेजेस नहीं मिलते थे, मतलब फैसिलिटीज़ नहीं मिलते थे उनको, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दिया जाता था। सारे आगे बढ़ने का जो रास्ता है, सक्सेस करने का रास्ता है, वो वाइट पीपल के पास हुआ करता था। और इन लोगों को बहुत प्रॉब्लम किया जाता था। इन लोगों के लिए सेपरेट स्टोर, सेपरेट दुकान, सेपरेट सब कुछ, सेपरेट, सेपरेट गाड़ी, सेपरेट स्कूल्स। ब्लैक पीपल जो थे वो वाइट पीपल के साथ ट्रैवल नहीं कर सकते, वाइट पीपल के साथ बैठ नहीं सकते, वाइट पीपल के सामने नहीं आ सकते। स्कूल में भी आते थे तो वो लोग अलग रहता था उनका class. And then the wall rose, rose slowly slowly between me and my dream. और वो जो दीवार डिस्क्रिमिनेशन का था जो मैंने बताया, वो धीरे धीरे उठता ही गया, ऊपर उठता ही गया और मेरे और मेरे ड्रीम के बीच में आ गया, है ना। मेरे और मेरे ड्रीम के बीच में वो जो दीवार था वो आ गया। वो दीवार था डिस्क्रिमिनेशन का। तो डिस्क्रिमिनेशन होता रहा कंटिन्यूअसली। तो हम जैसे लोग कैसे सक्सेस करते हैं, अपने ड्रीम को कैसे पाते हैं, तो उसके बीच में हर्डल्स आ गया, है ना। Rose until it touched the sky. और वो तब तक बढ़ता रहा वो दीवार, वो राइज करता रहा वो दीवार, जब तक वो आसमान का ना, ना छू ले। आसमान को ना छू ले का मतलब है कि वो बहुत ऊंचा गया, मतलब स्काई हाई के जैसा। वो जो डिस्क्रिमिनेशन था वो बहुत पावरफुल था, बहुत स्ट्रांग था वो डिस्क्रिमिनेशन वाइट पीपल के द्वारा, है ना। इसीलिए उसको कहा जा रहा है कि वो आसमान को छूता ऐसा लग रहा था। The wall, shadow, I am black. और वो जो वॉल था उसका शैडो था और मैं ब्लैक। तो यहाँ पे पोएट, यहाँ पे पोएट कहना चाहते हैं कि वो जो वॉल था डिस्क्रिमिनेशन का और उसका जो शैडो आया, उसका शैडो आया मतलब उसका असर, उसका इम्पैक्ट, उसका जो असर है वो हम लोगों के ऊपर आया और हम लोगों को एहसास हुआ, हम लोगों को एहसास कराया गया कि हम लोग ब्लैक पीपल हैं, हम काले हैं, हम लोगों से अलग हैं, हमारी व्यवस्था सारी अलग होनी चाहिए। ये वो लोग ऐसा डिस्क्रिमिनेट कर दिए हम लोगों को, मुझे एहसास करवाया कि मैं ब्लैक हूँ, है ना। I lie down in the shadow, No longer the light of my dream before me. और मैं थक गया, मैं लड़ नहीं सका उस दीवार से, उस डिस्क्रिमिनेशन के दीवार से, और शैडो में उसके जो असर थे उसमें थक करके बैठ गया, गिर गया। और मेरा जो ड्रीम का लाइट था वो भी शैटर हो गया, ख़त्म हो गया, बिखर गया। No longer the light of my dream before me. और मेरे सामने जो मेरा ड्रीम था वो ख़त्म हो गया। Above me only the thick wall, only the shadow. मेरे ऊपर सिर्फ वो बड़ा मोटा सा दीवार था और साथ में उसका शैडो था। मीन्स सिर्फ डिस्क्रिमिनेशन ही डिस्क्रिमिनेशन था चारों तरफ और उसका असर था हमारे ऊपर, उस दीवार का असर था। मीन्स शैडो था, मीन्स असर था, मतलब उसके असर के वजह से हम अपने ड्रीम को भूल जाना पड़ा, हम अपने ड्रीम को भूल गए, हम अपना ड्रीम को अचीव नहीं कर पाए। My hands, my dark hands, मेरे हाथ, मेरे काले हाथ, ब्रेक थ्रू द वॉल, इस दीवार को तोड़ दो। फाइंड माई ड्रीम, मेरे ड्रीम को ढूंढो, ढूंढ निकालो वो खोया हुआ dream. Help me to shatter this darkness, मेरी मदद करो इस काले अंधेरे को, अंधेरापन को दूर करने में। टू स्मैश दिस नाइट, इस काले घनघोर अंधेरी रात को दूर करने में। टू ब्रेक दिस शैडो, इस अंधेरी, इस काला परछाई को दूर करने में। Into a thousand lights of sun, into a thousand whirling dreams of sun. तो इस काले अंधेरे को दूर करने के लिए मेरे काले हाथ मुझे मदद करो ताकि मैं इस दीवार को तोड़ पाऊं उन लोगों के लिए जो लोग अपने सपने के पीछे भाग रहे हैं, जो अपने सपने पूरे कर सकते हैं, करना चाह रहे हैं। भले मेरे सपने पूरे ना हुए हों, लेकिन मैं अपने उन लोगों के लिए काम करना चाहता हूँ, उन लोगों के लिए इस, ये जो बंदिश है, ये जो दीवार है डिस्क्रिमिनेशन का, भेदभाव का, इस दीवार को तोड़ना चाहता हूँ। इस दीवार के वजह से जो डार्कनेस है, जो शैडो है, जो अंधेरापन है, उसको दूर करना चाहता हूँ। Into thousand lights of sun, जहाँ पे सूरज की हज़ारों किरणें हैं, और सूरज की किरणें यहाँ पे किसको कहा जा रहा है? ड्रीम्स को कहा जा रहा है। Into a thousand whirling dreams of sun, है ना। तो दीवार अगर हट जाएगा तो हज़ारों लोगों के जो सपने हैं उस पार, वो पूरे हो पाएंगे। वो जो दीवार अगर हट गया तो, मीन्स अगर डिस्क्रिमिनेशन हट गया तो काले लोग जो वहाँ पे सफ़र कर रहे हैं, उनके जो सपने हैं, पेंडिंग सपने पड़े हुए हैं, उनके सपने पूरे हो पाएंगे। मेरे सपने नहीं पूरे हुए तो क्या हुआ, मैं उनके लिए फाइट करूँगा अब। तो ये ब्यूटीफुल स्टोरी, ये जो पोएम के रूप में स्टोरी हम लोग पढ़े, ये यहाँ पे ख़त्म होता है। ये ब्यूटीफुल पोएम कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइए। question answer आपको इसी चैनल पे, इसी जगह आपको मिलेगा। आपको सब्सक्राइब कर लेना है बस, और बेल नोटिफिकेशन को ऑन, ऑन कर देना है, ताकि जब मैं इसका question answer अपलोड करूँ तो आपको question answer मिल पाएगा। और मैं think and answer, valuate answer, सबका आंसर प्रोवाइड करता हूँ, आपको पता ही होगा। तो बच्चों से मेरा अनुरोध है कि जो लोग सब्सक्राइब करना भूल गए हैं वो लोग सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।